दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आप देख रहे हैं svt790। दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं chaay se hone waleNuksan के बारे में। आप तो, आप लोग तो चाय पीते होंगे, तो हम आपको बताने जा रहे हैं कि चाय से क्या-क्या नुकसान होते हैं। फ़ायदे तो कुछ नहीं है, लेकिन नुकसान क्या-क्या होते हैं उसी सब्जेक्ट पे आज आपसे चर्चा होगी। आपने थंबनेल में भी पढ़ा होगा, हमने लिखा हुआ है कि आप चाय नहीं जहर पी रहे हैं। हम आपको बताने इस वीडियो में बताएंगे आपको कि क्यों आप वो जहर हैं जिसके कारण आपकी बॉडी के ऊपर काफ़ी ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट होता है और कई सारी बीमारियां आपकी बॉडी के अंदर आ जाती हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों, जो चाय के अंदर जो hanikarak tatwa paye jate hain, पहला है कैफीन, निकोटीन और इसी तरह के 18 hanikarak tatwa paye jate hain जो आपकी बॉडी के ऊपर काफ़ी ज़्यादा साइड इफेक्ट डालते हैं। तो सबसे पहले जो बीमारी आती है चाय के कारण, वो आपको भूख लगना कम हो जाती है। तो अगर आपको भूख लगना कम हो जाती है, आप खाना कम खाएंगे तो आपके शरीर के अंदर वीकनेस आ जाएगा। और उस केस में लोग तरह तरह की दवाइयों का प्रयोग करते हैं कि हमारा भूख बढ़ जाए, लेकिन वो लोग अगर चाय का सेवन बंद कर दें तो उनको फिर से भूख लगना स्टार्ट हो जाएगी। दूसरी जो बीमारी आती है अनिद्रा, आपको ठीक से नींद नहीं आएगी। अगर आप बहुत ज़्यादा चाय का सेवन करते हैं तो आपको उलझन सा रह, रहेगा आपकी बॉडी के अंदर। तो अगर आप चाय का सेवन बंद कर देते हैं तो वो उलझन भी ठीक हो जाएगी। तीसरी जो बीमारी आती है ब्लड प्रेशर की। आपने अक्सर लोगों में देखा होगा कि उनका ब्लड प्रेशर या तो बहुत हाई रहता है या तो बहुत लो रहता है। बहुत कम ही लोग आपको मिलेंगे जिनका ब्लड प्रेशर सामान्य होता है, क्योंकि आजकल सभी लोग बहुत ज़्यादा चाय का सेवन करते हैं जिसके कारण उनको काफ़ी ज़्यादा नुकसान देखने को मिलता है। दोस्तों, एक और बीमारी है हेयर फॉल। हेयर फॉल और भी कई सारे कारणों से होते हैं, लेकिन उसमें चाय का भी रोल होता है। जो लोग बहुत ज़्यादा चाय का प्रयोग करते हैं उनको हेयर फॉल होना स्टार्ट हो जाता है। और इसके बाद में हार्ट अटैक की प्रॉब्लम कुछ रिसर्चों में सामने आया है कि जो लोग बहुत लोग जो बहुत ज़्यादा चाय का सेवन करते हैं उनको हार्ट अटैक होने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। तो अगर आप भी चाय का सेवन करते हैं तो च-, चाय का सेवन बंद कर दीजिए, क्योंकि इससे आपको कोई लाभ नहीं है, केवल नुकसान ही नुकसान है। और इसके बाद में जो बीमारी आती है गैस की प्रॉब्लम। अगर आपका पेट बिल्कुल ठीक ठाक रहता है और अगर आप बहुत ज़्यादा चाय पीना स्टार्ट कर देते हैं तो आपको गैस की प्रॉब्लम भी हो जाएगी। तो मैं सजेस्ट नहीं करूँगा कि आप चाय पीजिए। दोस्तों, एक कहानी हम आपको बता रहे हैं, बहुत ही रोचक कहानी है। आपने देखा होगा इंसानों को छोड़ के अगर आप कुत्ते को चाय पिलाएंगे वो चाय नहीं पिएगा, अगर आप भैंस को चाय पिलाएंगे तो वो नहीं पिएगा, अगर आप किसी पक्षी को चाय पिलाएंगे तो वो नहीं पिएगा। दूध पी लेगा, दही पी लेगा, पानी पी लेगा, लेकिन वो चाय नहीं पिएगा। तो मैं सजेस्ट नहीं करता हूँ कि आप लोग भी, अगर आप लोग भी चाय पी, चाय का बहुत ज़्यादा प्रयोग करते हैं तो उस केस में चाय का प्रयोग बंद कर दीजिए, क्योंकि ये आपकी बॉडी के ऊपर काफ़ी ज़्यादा नुकसान देता है और इससे आपको लाभ मिलने वाला कोई लाभ इससे आपको कुछ नहीं होगा। दोस्तों, अभी आप कमेंट करेंगे कि हम चाय नहीं पिए तो क्या पिएं, तो आप चाय की जगह पे दूध का प्रयोग कर सकते हैं। दूध का अगर आप प्रयोग करते हैं तो इससे आपकी बॉडी के अंदर एनर्जी आएगी और आपको काफ़ी ज़्यादा लाभ मिलेगा और इस तरह की कोई प्रॉब्लम भी नहीं होगी, जैसे आपको अनिद्रा की प्रॉब्लम, गैस की प्रॉब्लम, या फिर आपको भूख लगना कम हो जाए, दूध के कारण ऐसा कुछ नहीं होगा। लेकिन अगर आप चाय का प्रयोग करते हैं तो इससे आपको काफ़ी ज़्यादा नुकसान होता है। दोस्तों इसमें इसमें कैफीन और निकोटीन मात्रा होने के कारण इसके आप आदी हो जाते हैं, ये इसकी एक लत हो जाती है। जैसे कुछ लोग गुटखे का प्रयोग करते हैं या फिर तंबाकू का प्रयोग करते हैं, शराब का प्रयोग करते हैं तो उनको लत हो जाती है। ऐसे अगर आप बहुत दिनों तक अगर आप चाय का प्रयोग करते रहेंगे तो इससे आपको चाय की भी लत हो जाएगी, तो उसे छोड़ने में आपको समय लगेगा। तो मैं सजेस्ट यही करता हूँ, अगर मेरा सुझाव मानना चाहते हैं तो चाय का प्रयोग आप धीरे धीरे करके बंद कर दीजिए। और कुछ लोग हैं जो बहुत ज़्यादा चाय पीते हैं, एक दिन में दस बारह, दस बार, बारह बार या फिर पंद्रह बार, बीस बार प्रयोग करते हैं, तो वो लोग भी धीरे धीरे करके चाय का सेवन बंद कर दें। और आप लगभग एक हफ्ते तक चाय का सेवन मत कीजिए और फिर हमें कमेंट करके बताइए कि आपको इससे कितना लाभ मिला। आपको काफ़ी अच्छी भूख लगेगी और उसके साथ में आपको अगर गैस की प्रॉब्लम थी तो उसमें भी काफ़ी ज़्यादा रिलैक्स मिलेगा। और अगर आपको नींद नहीं आती थी तो उसमें भी काफ़ी ज़्यादा आपको बेटर रिस्पॉन्स देखने को मिलेगा। तो मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो में कुछ रह गया है, हमने आपको ना बताया हो तो आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में एक नए प्रोडक्ट के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद।